अलो फ्रेंड्स एडवेंट इनको हमने आपता स्वागत है फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे एकनी पिंपल वेलगेरिस के बारे में जो हमारे चेहरे पे हो जाते हैं और उसके वज़े से हमें काफी प्रोल्म होता है और हम गलत बैट फिलिंग्स करते हैं दोस्तों जो हमारे शेरे पे दाल धब्बे एकनी फिंपल बल्गरिस हो जाते हैं तो दोस्तों आज जो रिवीव मैं लेके आया हूं वह क्लिंडेक एजल है इसका इंग्रीडेंट्स है क्लिंडा माइचिन फास्पेट लिंडा माइचिन फास्पेट है जो 1% है और ये 15 ग्राम ट्यू में एबले जानते हैं फिरन्स जैसे मैं आपको बताना चाहता हूं कि इनक्यूब एठी कल्स प्राइबेट लिमिटेट द्वारा ये बनाया जाता है और मार्केटेड वाई ये मार्केट में बेचा जाता है दोस्तों ये बहुत ही अच्छी क्रीम है और ये हमारे स्कीन पे होने वाले दाग धब्बे देख्नी विलगेरी चू हो जाता है उसके उसमें काफी फैदा पहुंचाता है तो आई जानते हैं दोस्तों ये कैसे काम करता है प्रेंस चैसे मैं आपको पताना चाहता हूं कि कि ये 1% जेल जो है एंटिवायोटिक मेडिसिन के रूप में जाना जाता है ज जो मुहासे को परवाय तोच्या को के इंफेक्शन को कम करके जिमेडार बैक्टिया को कम करके ये काम करता है दोस्तों और ये बैक्टिया को खतम करता है दोस्तों जिसके कि हमारे चेहरे पे होने वाले दाग से हम निजात पाते हैं दोस्तों और ये बहुत ही अच्छे तर तो यह बहुत ही अच्छे तरीका से हमारी शहरें पर काम करता है। हो जाते हैं करना है जैसे कि इसको इसको इस्तमाल नहीत करना चाहिए अगर इसे नॉक्सले करना चाहिए और मेक्सिमम डिटिल प्राइश 125 रुपीज और चार 2018 तक इसका इस्तमाल कर सकते हैं कोई भी दबा इस्तमाल करने से पहले डॉक्टर से कर्सेल बेटर होता है कि दोक्टर उस स्क्विन को उस समय देख के कि आपका treatment करता है दोस्तों जिल आप इस्तमाल कर सकते हैं और यह बाहरी तुच्छा पर ही इस्तमाल करें दोस्तों जब भी आप इस ट्यूब को खोले और खोलने के बाद इधर से आप प्रेस करें कि आपका ट्यूब कराम नहों और सही तरीके से इस काईप को बंद कर लें यह दवा दोस्तों जैसे मैं बताना चाहता हूं कि कि लिंडे एजे इसके डोजेज है दीन में दो बार आप इसको इसको इस्तमाल करें यह अगर आपको और डिपली जानकारी चाहिए तो इस डब्बे के अंदर एक प्रिप्यूशन यह पड़ा हुआ है इसको जाके आप करते हैं इसमें काफी कुछ दिया हुआ है इसके हिसाब से भी आप इस्तमाल कर सकते हैं तो तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा आप लाइक करें शेयर करें और आगे जानने के लिए एड़मेंट इंफो हब को सब्सक्राइब करें शुक्रिया